Hello friends, welcome to my channel and welcome to the market analysis video. So guys, ये यहाँ पर banknifty का जो डेली टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, यहाँ पर क्या देखने के लिए मिल रहा है ना, कंटिन्यू यहाँ पर पाँच दिन हो गया, एक दो तीन चार और आज के दिन पे भी फाइव डेज हो गया continue market higher highs formation पे ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। एंड लगातार उसने डे टू डे हर एक दिन पिछला दिन का लो को उसने कभी भी ब्रेक नहीं किया। पिछला दिन का लो को अगर देखेंगे ना तो यहाँ पर पिछला दिन को लो को इसने एक बार के लिए भी ब्रेक नहीं किया। सो गाइज यहाँ पर क्या देखने के लिए मिल रहा है ना, तो गाइज अगर मार्केट यहाँ पर ऊपर की तरफ जा रहा है, आप लोग यहाँ पर डायरेक्टली सेलर बनने की कोशिश मत करो, ठीक है। मार्केट इंट्राडे में अगर सौ डेढ़ सौ पॉइंट का डिप्स मिलता है तो यहाँ पर रेंज देख के आप लोग बाइंग का अपॉर्चुनिटी ढूंढिए, क्योंकि यहाँ पर आपको सेल भी करना ना तो भी छोटे मोटे क्वांटिटी से सेल कीजिए, क्योंकि ये जो एरिया पे जिन लोगों ने भी यहाँ पर बाइंग करने के लिए प्राइस को छोड़ दिया था वो सारे के सारे लोग थोड़ा सा नीचे आएगा तो उन लोगों का एंट्री देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। वो लोग एंट्री लेते हुए आपको दिखेगा। तो यहाँ पर अभी क्या देखने के लिए मिल रहा है, डेली टाइम फ्रेम पे हम लोगों को सेलर का एक्टिवेशन कौन सा लेवल के नीचे जाने के बाद हो वाल, होने वाला है, वो है आपका forty forty five thousand four hundred level के नीचे। Forty five thousand four hundred level के नीचे जब तक प्राइस नहीं आ रहा है तब तक यहाँ, यहाँ पे हर डिप्स पे आपको बायर, बायर एक्टिव होते हुए दिखेगा, हर डिप्स पे बायर एक्टिव होते हुए दिखेगा। गाइस समझ में नहीं आ रहा है तो इतना ही ध्यान में रखो, मार्केट नीचे आया रेंज बनाया तभी मुझे ट्रेड करना है, मार्केट नीचे आया रेंज बनाया तभी मुझे ट्रेड करना है। मुझे यहाँ पर सेल पे जाओगे तो क्या होगा, थोड़ा नीचे आएगा तुरंत ट्रैप करके आपको ऊपर की तरफ लेके चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं 15 मिनट टाइम फ्रेम पे चला जाता हूँ और उसके बाद काल के डे में क्या प्राइस मूवमेंट हो सकता है तो उस सिचुएशन पे हम लोग बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पर 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है और 15 मिनट टाइम फ्रेम पे यहाँ पर क्या देखने के लिए मिल रहा है ना, मार्केट थोड़ा सा मैं 5 मिनट पे एक चीज आप लोगों को समझा देता हूँ। यहाँ पर अगर देखेंगे मॉर्निंग में हम लोगों को एक थोड़ा सा यहाँ पर मूव देखने के लिए मिला था, छोटा मोटा एक प्राइस एक्शन मूव देखने के लिए मिला, लेकिन मैंने जैसे बोला था क्या जो नहीं छोटा मोटा आपको डिप्स तो दिखेगा। यहाँ से देखिए कितना पॉइंट का डिप्स आपको मिला मॉर्निंग में, डे हाई से 300 पॉइंट का डिप्स आपको मिला। तो डिप्स जब भी आपको दिख रहा है उस डिप्स से खरीदारी करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। डिप्स पे खरीदारी करने की कोशिश कीजिए। देखिए प्राइस एक्शन कैसे बनते हुए ऊपर की तरफ जा रहा है, उसने एक बार के लिए भी अपना लो को ब्रेक नहीं कर रहा है, ठीक है। And end of the day पे थोड़ा सा हम लोगों को फॉल देखने के लिए मिला इस एरिया पर, ठीक है। तो क्या बोला मैंने, समझ में आया? अगर मार्केट प्रीवियस डे का प्रीवियस डे का लो को जब तक नहीं नहीं ब्रेक कर रहा है तब तक हम लोग यहाँ पर ज्यादा सेलर मतलब बड़े क्वांटिटी पे सेल कर देना, बड़े सेलर बन जाना, यहाँ पर छोटा मोटा लेवल का ब्रेकडाउन पे सेलर होके बैठ जाना without any proper analysis. So don't do like this things, okay. आपको अगर नीचे आ रहा है, रेंज दिख रहा है, रेंज को ऐसा ब्रेकआउट करने के लिए दिख रहा है, तो ऐसा कोई रेंज बनने दिख रहा है तो उस एरिया पे आप रेंज को ट्रेड कीजिए, ठीक है। तो क्या होगा, आपका ट्रेडिंग में एक प्रॉपर सीक्वेंस मेंटेन रहेगा एंड उसमें आपको एक प्रॉपर लॉजिकल ट्रेड भी आपको लेते हुए दिखेगा। तो अभी मैं 15 मिनट टाइम फ्रेम पे यहाँ पर बात कर लूंगा क्या क्या कल के दिन पे मूव मिल सकता है। आज हम लोगों ने थोड़ा सा निफ्टी के ऊपर ट्रेड किया था क्योंकि banknifty पे मेरे को ऐसा कोई ट्रेड नहीं मिला, तो वो भी हम बात कर लेंगे, लेकिन कल के डे में क्या हो सकता है उसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। तो आज के एंड ऑफ द डे पे आप देखेंगे तो इस एरिया पे मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेट करके क्लोज दिया। अगर कल के डे में मार्केट इसी एरिया के आसपास ओपन होता है, इसी एरिया के आसपास अगर ओपन होता है और यहाँ पर 2-4 मिनट टाइम बिताने के बाद अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होता है, इस एरिया से हम लोगों को फिर एक हमारा जो आज का डे का हाई था वो हाई को फिर हम लोग टच करते हुए देखेंगे। यहाँ से अगर ब्रेकआउट होता है तो यहाँ से हम लोग इस एरिया को फिर से जाते हुए देखेंगे। एंड उसके बाद 45,600 लेवल अगर ब्रेक होता है, उसके आगे 45,733 का लेवल, 733 का लेवल एंड उसके बाद 45,833 का लेवल आपको, 833 का लेवल आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर इसी लेवल पे ओपन होके कल के डे में अगर मार्केट नीचे की तरफ आता है, ठीक है, तो इस सिचुएशंस पे मैं डायरेक्टली सेलर नहीं बनूंगा। मेरे को क्या चाहिए, एक प्राइस एक्शन लेवल चाहिए। मार्केट ऐसा कहीं पे लेवल तोड़ा, ठीक है, मार्केट ऐसा लेवल तोड़ा, इस जोन पे ओपन हुआ, मार्केट लेवल तोड़ा एंड तोड़ने के बाद ये थोड़ा सा ऊपर लिया, फिर जब उसने उसी लो को ब्रेक करने की कोशिश करेगा ना, मैं यहां पर सेलर बनने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो क्या होगा, मेरे पास एक प्राइस एक्शन लेवल बनेगा जिसके हिसाब से मैं प्रॉपरली एक एसएल जोन मेरे को बनेगा, ठीक है। तो इस एरिया पे मैं ऐसे एंट्री ले सकता हूं जो मेरा अगर इस जोन पे ओपन होकर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन देता है तो। और उस सिचुएशन में मेरा पहला जो टारगेट रहने वाला है वो आज का डे का लो है, वो रहेगा आपका forty three, forty five thousand five hundred thirty three वाला लेवल, 533 वाला लेवल पहला टारगेट। उसके बाद प्रीवियस डे का जो लो था वो रहेगा 44,888 का लेवल, ठीक है। सो ए, ए लेवल तक हम लोगों को दो टारगेट एंड उसके बाद प्रीवियस डे का जो हाई हम लोगों को मिल सकता है टारगेट वो रहेगा आपका 44,790 का लेवल। ओके, ए लेवल तक हम लोगों को तीन टारगेट मिल सकता है। अभी अगर मान लीजिए काल के डे में मार्केट पूरा गैप डाउन ही ओपन हो जाता है, ठीक है, काल के डे में मान लीजिए काल के डे में मार्केट यहाँ पर गैप डाउन ओपन हो जाता है, इस एरिया के आसपास मार्केट ओपन हो जाता है, तो गाइज यहाँ पर अगर मार्केट रुक के कंसोलिडेट होके अगर यहाँ से ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देने की कोशिश करता है तो यहां से मैं फिर से कॉल बाइंग करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मेरे लिए प्रीवियस, उससे प्रीवियस डे वाला लो एक सपोर्ट के हिसाब से काम करेगा। जैसे मैंने बोला एक बाइंग मार्केट में मैं डायरेक्टली सेलर बनने की कोशिश नहीं करूंगा, तो यहां से मैं फिर से बाइंग करने के लिए अपॉर्चुनिटी ढूंढूंगा यहाँ से। और मेरे को अगर बाई चांस इस एरिया पे आसपास अगर कोई हैमर कैंडल मिल जाता ना अगर गैप डाउन के बाद, तो मजा ही मजा आ जाएगा। उस हैमर की जब ज, जैसे ही उसने हाई ब्रेक करेगा मैं यहाँ पर पोजीशन बनाऊंगा एंड उसी हैमर को लो को मैं एसएल मान लूंगा। अगर प्राइस घूमते हुए उस हैमर का लो को ब्रेक करता है तो मैं यहाँ पर अपना लॉस बुक कर लूंगा, ठीक है। अगर उसी हैमर के ऊपर चलता रहता है तो यहाँ पर मेरा जो आज का डे का इस एरिया का पहला टारगेट है, उसके बाद प्रीवियस आज का डे का जो हाई वो दूसरा टारगेट हमको मिल सकता है। अभी इस एरिया पे ओपन होके अगर मार्केट नीचे की तरफ जाता है, गैप डाउन अगर ओपन हो जाता है एंड इसके बाद यहाँ से प्राइस अगर नीचे की तरफ गैप डाउन ओपन होने के बाद प्राइस अगर नीचे की तरफ जाता है तो गाइस उस सिचुएशन पे मैं फिर से वही चीज को मेंटेन करने की कोशिश करूंगा। I need a price action. Okay, यहाँ पर मेरे को चाहिए एक प्राइस एक्शन, बराबर एक प्राइस एक्शन, रेंज बनाए, यहाँ पर रेंज बनाए, ब्रेकडाउन करे, उसके बाद यहाँ पर एक प्राइस एक्शन बने, फिर जब वो प्राइस एक्शन लो को ब्रेक करे उसी कंडीशन पे मैं यहाँ पर सेलर बनने की कोशिश करूंगा, ठीक है। समझ में आया मैंने जो बोलने की कोशिश की आप लोगों को, कब हमें सेल करना है, क्योंकि हमें एकदम नेकेडली डायरेक्टली हमें सेल नहीं कर देना, हमें कॉन्फर्मेशन बराबर होना मांगता है, उसके बाद ही हमें सेल करना चाहिए। आई होप यू अंडरस्टैंड. अगर कल के डे में मार्केट गैप अप ही ओपन हो जाता है तो उस सिचुएशन में थोड़ा सा मैं टाइम स्पेंड करने की कोशिश करूंगा, मार्केट में थोड़ा सा टाइम देने की कोशिश करूंगा। अगर इस एरिया के आसपास मार्केट अगर ओपन हो जाता है तो इस सिचुएशन पे अगर मार्केट इस एरिया को होल्ड करके आज का डे का हाई को ब्रेक करता है तो यहां पर आप लोग जुड़ जाइए, क्योंकि डिपेंड ऑन दैट, क्योंकि हम लोग फिर से ऑल टाइम हाई जोन पे जाने के लिए आ, मतलब टेस्ट करेंगे, ठीक है। तो उस सिचुएशन पे क्या टारगेट होने वाला है, क्या एसएल होने वाला है, क्या लॉजिक पे हम ट्रेड करेंगे, उसके लिए आपको जुड़ना पड़ेगा। मेरा एक वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ टेलीग्राम चैनल का लिंक है वहां पर, तो वहां पर मैं सारे के सारे प्लान पूरा अपडेट कर दूंगा कैसे आपको ट्रेड करना है। तो आज के डे में जैसे मैंने बोला था banknifty को मैंने मेरे साथ कोई सेटअप प्रॉपर नहीं बना, तो मैंने इसलिए निफ्टी को प्लान बनाया था ट्रेड करने के लिए। अगर आप लोगों को यहाँ पर देखेंगे तो निफ्टी में एक बहुत बेहतरीन एक कंसोलिडेशन सेटअप बना था निफ्टी के पास। अगर मैं यहाँ पर 15 मिनट पे देखा जाए तो 4-5 कैंडल यहाँ पर कंसोलिडेट करता है और प्रीवियस डे का लो के नीचे से ट्रैप करके आता है, ठीक है। तो प्रीवियस डे का सॉरी प्रीवियस डे का जो हाई था, हाई का नीचे से ट्रैप करके आता है। तो यहाँ पर एक छोटा मोटा ट्रैप सेटअप बनता है। अगर पांच मिनट का टाइम फ्रेम पे चले जाएंगे तो यहाँ पर जो ब्रेकआउट वाला लेवल था वो था आपका दिस कैंडल, ठीक है। ए वाला जो कैंडल था इस कैंडल पे हम लोगों ने एंट्री लिया था एंड इस कैंडल पे लो जो होता है ये लो को हमने एसएल माना था एंड उसके बाद देख सकते हैं वन इस टू थ्री के करीब हम लोगों को यहाँ पर टारगेट देखने के लिए मिल गया पूरा पूरा एकदम, ठीक है। तो गाइस ऐसे ही अगर बेहतरीन ट्रेड आप लोग करना चाहते हैं, आप लोग ट्रेड के साथ जुड़ना चाहते हैं, proper analysis, logical and proper reason based trade, reason based trade जो होना मांगता है, तो उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, ज्वाइन हो जाइए। So thank you for watching this video. Uh, we'll meet you in an, another video. So thank you and bye bye. Trading, keep learning and keep following your risk management.